हेलो फ्रेंड्स नमस्ते आप सभी का स्वागत करते हुए मेरे चैनल में यहाँ पर देखिए मैंने 7 x 3.5 इंच का एक पीस लिया है इसे डबल फोल्ड किया है तो 7 x 7 इंच का एक स्क्वेर पीस लिया है बीच में से फोल्ड करके इसके तीनों की नरोपे सिलाई कर ली है यहा पर देखिए इस तरीके से लेस को हमें एक साइट से लगाना स्टार्ट करना है यहां पर इसके तीनों कॉर्णर पर हमें लेस को अटेज करना है यहां पर देखिए इस तरीके से यहां तक हमें लेस कोटेज करना है आपके पास कोई भी पड़ी है लेस चुट चुटी सिलाई से बची कत्रन तो इस तरीके से आप ब्यूटिफुल लटकन बना सकते घर में अपने ब्लाउज के लिए लेंगे के लिए इस तरीके से यहां और देखें, फिर से हमें एक पर लेस कोटेज करना है, अंदर की तरफ, यह तीनों साइट से एक एक इंच इतना डिस्टन्स रखते हुए, फिर से हमें लेस कोटेज करना है, से हमें इसी तरीके से, इसके तीनों तरफ करना है, उपर की तरफ नहीं करना है, यहां पर पोल करन यह देखें अर में अब इक्स्रा ली साहरे उसे कटकर कर के नाए हिस तरीके से देखे आप इसका सेंटर पइंटि निकालना है कि महां पर में डोर लगानी है यह पर तो पालब करें, इक ही तरफ इसलाई करनी सो सबगारिए, बहुत आसान तरीके से आप चोड़ों के कत्रह बहुत भाड़ा बढ़ा में बना सकते हैं, बना सकते हैं ड्रेस के लिए देखिए यहां पर मैंने डबल स्ले चला लिए है और इससे सीधा करना है यहां से इस तरीके से देखिए यहां पर सीधा करने के बाद इसका इस तरीके से लुकाएगा अब इसमें आप चाहे तो सिलाई से बची कतरन भी बारी कट करके डाल सकते हैं मेरे पास फॉर्मशीट पड़ा था तो मैं इसमें फॉर्मशीट डालूंगे यहां पर देखिए अब छुट छुटी करके कतरन भी कॉटन भी कुछ भी इसमें रख सकते हैं यहां पर देखिए इस तरीके से और इसके तीनों तरफ फिर से हमें सिलाई करनी है अब यहां से यहां तक हमें सिलाई करके से अटेच करना है देखे फ्रेंट से यहां पर सिलाई करने के बाद इस तरीके से हमारा ब्यूटिफुल सा लटकर बनका तयार है बिल्कुल फ्री में वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेट चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा मिलते है अगले वीडियो में